तो भाई साहब काफी हो हल्ला के बाद में, काफी शोर शराबा के बाद में देर रात ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे जाकर के सीबीएसई अपना Board Exam 2025 का DATE SHEET निकालती है और लाखों स्टूडेंट्स जो Class 10 12th के हैं उनकी नींद उड़ जाती है। भाई साहब बहुत हंगामा निकल गया है, काफी लंबे समय से इस DATE SHEET का हम सभी वेट कर रहे थे, लेकिन सीबीएसई के इतिहास में हालांकि पहली बार हुआ कि छियासी दिन बाद पहले छियासी दिन पहले सीबीएसई ने अपना DATE SHEET जरूर निकाल दिया, रिलीज कर दिया, ये कह करके भाई बच्चों को पढ़ने का बहुत समय मिलेगा। लेकिन इस हड़बड़ी के चक्कर में बहुत बड़ी गड़बड़ी हो गई और वो गड़बड़ी स्टूडेंट्स को बहुत ही ज्यादा नाकाफी गुजर रहा है, बहुत बड़ा इशू क्रिएट हो गया क्योंकि दो सब्जेक्ट्स के बीच में जितना प्रिपरेटरी गैप, गैप मिलना चाहिए था वो स्टूडेंट्स को नहीं मिला। फिर चाहे हम Class 10th की बात करें या 12th की बात करें, बहुत बड़ा इशू हम इसी वीडियो के अंदर में डिस्कस करेंगे और सिर्फ इशू डिस्कस नहीं करेंगे, उसको कैसे तोड़ना है वो भी। काफी सारे बच्चों के मेरे पास कमेंट आ रहे थे कि सर आपने कल कोई वीडियो नहीं डाला, सबने डाला, सबने एनालिसिस किया, तो सर आप कीजिए। तो भाई साहब ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आगे बढ़ूं इससे पहले मैं चाहता हूं वीडियो को लाइक करो और कमेंट सेक्शन में लिख दो इस बार बोर्ड को फोड़ करके आएंगे। और मैं ऐसे ही बात नहीं करूंगा, कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ में भी बात करूंगा, लेकिन पहले जरा सा इस पे नजर डालो। चारों तरफ हंगामा मच गया है कि भाई साहब DATE SHEET तो रिलीज कर दिया, लेकिन students complain about short preparatory gap between exams. Student satisfied नहीं है और ये लॉजिकल है। पहले मैं 12th की अगर बात करूं तो स्टूडेंट्स ने हंगामा मचा दिया कि भाई साहब फिजिक्स और केमिस्ट्री के बीच में आपने किस हिसाब से पांच दिन का गैप दे दिया। भाई साहब हाँ, सिर्फ पांच दिन का गैप दिया है फिजिक्स और केमिस्ट्री के बीच में। ये देखो यहां पर, ये देखो केमिस्ट्री और फिजिक्स को लेकर के इवन एक्सपर्ट्स भी खुश नहीं हैं। ये देखो एक स्टूडेंट ने एक्स पर पोस्ट करते हुए क्या लिख दिया, भैया five days gap for chemistry and fifteen days for biology, I hate CBSE. 10 days gap for English and psychology. I am actually going to write. I wish I had 10 days gap for chemistry instead. बिल्कुल सही बात है भाई साहब, दस दिन का गैप आप दे सकते थे। टेंथ वालों के साथ में भी यही इशू है, ऐसा ही कुछ हो सकता था। फिर यहां एक और मुद्दा भी देखो, home science is on third April and psychology is literally the next day. अरे भाई साहब आप तीन अप्रैल को लेते हो होम साइंस और ठीक अगले दिन जो है वो आप लेते हो साइकोलॉजी का पेपर। हालांकि सीबीएसई ने क्या कहा कि भाई साहब हमने चालीस हजार जो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन है उसको देखते हुए हमने ये तैयार किया है। ये देख रहे हो चालीस हजार सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन के बाद में हमने ये शेड्यूल निकाला, लेकिन फिर भी गड़बड़ी है। अब भाई साहब इसका करेंगे क्या? हालांकि देखो ये मुद्दा यहां पे सामने आ गया है, बहुत कम गैप है, देख सकते हो फिजिक्स केमिस्ट्री के बीच में कितना गैप है, कितना गैप है जल्दी बताओ मुझे। गैप है यहां पे सिर्फ पांच दिन का, और यहां पे अगर हम हिंदी और बायोलॉजी के बीच में देखें तो दस दिन का गैप है। भाई साहब आप गैप शेयर, आप शेयर कर सकते थे। टेंथ की बात करते हैं, यहां देखो इंग्लिश और साइंस के बीच में चार दिन का गैप है, ठीक है। लेकिन अगर तुमने संस्कृत रखा हुआ है तो साइंस में जब पेपर तुम देकर आओगे, ठीक है, सिर्फ एक दिन का गैप है संस्कृत के लिए। अच्छा संस्कृत का पेपर अगर तुम्हारा नहीं है, थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं नहीं है, बहुत बच्चों का नहीं होगा, तो साइंस और एसएसटी सोशल साइंस के बीच में चार दिन का गैप है, सोशल साइंस और हिंदी के बीच में दो दिन का गैप है, लेकिन हिंदी और मैथ्स के बीच में नौ दिन का गैप है। बहुत लोग बोलेंगे मैथ्स में इतना गैप मांगता है, इशू क्रिएट हो चुका है। और यहां पर, यहां पे और एक बच्चे गुस्सा क्यों हैं, क्योंकि मैथ्स और केमिस्ट्री एप्लीकेशन जो ऑप्शनल पेपर अगर बहुत सारे बच्चों का होगा सी ए, I T, A I का, तो उसमें सात दिन का गैप है। ऐसा क्यों कर दिया भाई सीबीएसई ने? तो देखो यार, मुद्दा तो बहुत क्रिएट हो चुका है, ठीक है, और बहुत बच्चे जो हैं वो परेशान भी हैं, मेरे पास मेल्स आ रहे हैं, क्या करें सर। तो देखो इस वक्त मैं तुमको एक चीज कहूंगा, पहले तो रुक जाओ और सबसे पहले जो है तुम सही ढंग से पढ़ने के लिए तैयारी करो। और इसके लिए मैं देखो तुमको एक बार भूल ना जाऊं इसलिए रिकमेंड कर दे रहा हूं Oswal Gurukul का, ये तुम देख सकते हो, मैंने भी बुक मंगवा लिया है पहले से ही, ठीक है। CBSE class 10 का sample paper, science, other subjects का सब कुछ आ चुका है और इसको तुम जल्दी से ले लो, बहुत ही रीजनेबल प्राइस में अवेलेबल है, अपने नियर बाय स्टोर से ले लो। एक लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूं, वहां से भी तुम ले सकते हो। जबरदस्त बात क्या है कि ये लेटेस्ट जो सीबीएसई ने सर्कुलर जारी किया है, भाई साहब लेटेस्ट चीज पे तो अभी जाना पड़ेगा। लेटेस्ट जो सीबीएसई ने सर्कुलर जारी किया था 5 सितंबर 2024 को, यानी कि अभी रिसेंटली, उस पर बेस्ड है ये बुक, ठीक है। इसके अंदर में तुमको सैंपल क्वेश्चन पेपर पूरी तरह से सॉल्व वो मिल जाएगा, अनसॉल्व पेपर मिल जाएगा ताकि तुम प्रैक्टिस कर सको, ठीक है। 2024 का बोर्ड पेपर मिलेगा सॉल्यूशन के साथ साथ, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस इसके अंदर इंक्लूडेड है। और इतना ही नहीं, तुमको 7 दिन का स्टडी प्लान भी इसके अंदर दे दिया है सब्जेक्ट वाइज, क्या देख सकते हो यहाँ पे मैथ्स का है, साइंस का है, सब कुछ का है, ठीक है, गो फॉर दैट। और इतना ही नहीं, यहाँ पे तुम Oswal Gurukul का जैसे ही तुम निकालोगे ना, उसके बाद में फर्स्ट ही पेज में देखोगे क्यूआर कोड है, उसको स्कैन करो, Oswal.io, ये एब्सोल्युटली फ्री किया है Oswal Gurukul वालों ने। इसके तहत तुम क्या कर सकते हो, तुम रियल एग्जाम लाइक एनवायरनमेंट में तुम अपने प्रैक्टिस टेस्ट को दे सकते हो। इसमें डेढ़ लाख, एक लाख प्लस सिलेबस क्वेश्चंस है जो कि बिल्कुल लेटेस्ट के रूप में तैयार किया गया है। तुम इसे अपलोड कर सकते हो, हैंड रिटन आंसर को भी अपलोड कर सकते हो, तुमको इसका एक्सपर्ट एवोल्यूशन मिलेगा और फीडबैक भी मिलेगा। लिंक दोनों का मैंने दिया हुआ है, इसका भी और इसका भी डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है, गो फॉर दैट, ठीक है। अब यहां पे आते हैं बात और जरा सा डिस्कस कर लेते हैं क्या हुआ, ठीक है। यहां जो अभी मैंने तुमको दिखाया, ठीक है, हालांकि सीबीएसई ने कहा भैया हमने अर्ली रिलीज किया है, छियासी दिन पहले रिलीज किया है, ताकि ये देख रहे हो students can begin preparation well in advance, helping them overcome examination stress and perform better. लेकिन हमें एक सच में भी जाना पड़ेगा। वापस आते हैं हम अपने फैक्ट्स एंड फिगर पे, ठीक है। अब यहां देखो जो मैं बात कर रहा था, अगर हम बात करते हैं यहां की, तो यहां देखो भैया तुम्हारा केमिस्ट्री और मैथ्स के बीच में कितना दिन का गैप है। यहां पे गैप है तुम्हारा केमिस्ट्री और मैथ्स के बीच में आठ दिन का, सात दिन का गैप है, ठीक है, आठ दिन का गैप है, सॉरी आठ दिन का यहां गैप है। अगर हम बात करते हैं मैथ्स और इंग्लिश के बीच में कितना गैप है, तो सिर्फ दो दिन का गैप है। अब देखो इसी को बैलेंस करना था ना, इसी को बैलेंसिंग करना कहा जाता है कि सीबीएसई ने कैसे किया। अब देखो मैथ्स सॉरी इंग्लिश और हिंदी के बीच में कितना गैप हो रहा है, सिर्फ तीन दिन का गैप हो रहा है, तीन दिन का। यही गड़बड़ है, यहां पे अगर बैलेंस कर दिया जाता तो हो जाता। अब यहां देखो, यहां होली पड़ रही है, यहां गैप मैथ्स में जरूरत होती है बच्चों को, लेकिन थोड़ा गैप को स्टेबल किया जा सकता था। तो भाई साहब तोड़ निकालने का रास्ता अब मैं तुमको यही बोलूंगा कि तुम लोग क्या करो, जो अभी से जो है प्रिपरेशन शुरू करो, और उसके लिए मैं तुमको पूरे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर सीरीज है वो लेकर आ रहा हूं, ठीक है। अब कल से मैं तुमको देना करूं शुरू करूंगा चैप्टर वाइज सारा कुछ, और खुद मैं कुछ सब्जेक्ट्स के लाइव क्लासेस भी लूंगा, जैसे इंग्लिश हो गया, हिंदी हो गया, ठीक है, एसएससी हो गया, जो जो पॉसिबल होगा जितने जल्दी जल्दी मैं पॉसिबल कर सकूं मैं तुम्हारे लिए अवेलेबल लेकर आऊंगा, ठीक है। तो भाई साहब तुम्हारा ओपिनियन क्या है इस DATE SHEET को लेकर के, कितने तुम खुश हो ना खुश हो, कमेंट सेक्शन में लिख के बताना। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना एंड यस, टेंशन नहीं लेना, बस मन लगा के पढ़ो। अभी के लिए बस इतना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।